सभी युवा साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं प्रोफेसर ए के मलिक, पूर्व विभागाध्यक्ष मनोविज्ञान विभाग, उत्कर्ष परिवार की तरफ से आप सबका स्वागत अभिनंदन करता हूँ। और ये वीक जो है, सप्ताह जो है, पर्वों का सप्ताह है, रक्षाबंधन भी है, 15 अगस्त भी है। इस सप्ताह के ऊपर मैं आपको अपनी तरफ से विशेष शुभकामनाएँ प्रेषित करता हूँ। दोस्तों, आज जिस उद्देश्य के लिए मैं आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ वो उद्देश्य है जुनून प्रशासनिक अधिकारी बनने का। हर बालक, हर व्यक्ति जब जन्म लेता है तो जैसे जैसे वो आगे बढ़ता है, एज में बढ़ता है, शिक्षा ग्रहण करता है, उसके माता-पिता, उसके अभिभावक और उस खुद के अंदर एक सवाल पैदा होता है कि मैं पढ़कर क्या बनूँगा, मुझे किस प्रकार के व्यवसाय में जाना है, मैं कौन सा नौकरी पेशा करूँगा, मैं व्यापार करूँगा, मैं नौकरी करूँगा या मैं क्या करूँगा। ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है जो बच्चे के सामने होता है। तो एक मनोवैज्ञानिक के रूप में मेरे सामने ऐसे बहुत से लोग आते भी हैं कि हम क्या करें। तो आज हम लोग बात करेंगे कि एक जुनून प्रशासनिक अधिकारी बनने का क्या होता है और कैसे इसको हम पा सकते हैं, इसकी तैयारी हम कब करें, कैसे करें। इसके लिए आज मैं आपके सामने कैरियर काउंसलिंग इसका एक छोटा सा संक्षेप में बात करना चाहूँगा। ये स्पष्ट है कि योग्यता सब में है, आईक्यू सब में है, ऐसा कोई नहीं है कि जिसके अंदर बुद्धि की कमी हो। लेकिन सवाल यह है कि हम उस बुद्धि को तराशते कैसे हैं। पत्थर हीरा एक जैसा होता है, तराशा जाएगा, जैसा तराशा जाएगा वैसा उसका मूल्य होगा। हम किस व्यवसाय में जाएँ, आर आर एस में हम क्यों जाएँ, राजस्थान प्रशासनिक सेवा में क्यों जाएँ, कब जाएँ, इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। सबसे पहले सवाल पैदा होता है कि हम प्रशासनिक अधिकारी क्यों बने। हर युवा का एक सपना होता है कि मुझे एक गवर्नमेंट की, सरकार की ऐसी नौकरी मिले जो प्रतिष्ठित भी हो, जिस पर तन सैलरी भी अच्छी हो और साथ ही साथ वह समाज की सेवा भी कर सके। बहुत सारे व्यवसाय आपके सामने आएँगे, लेकिन आरएस का व्यवसाय एक ऐसा है जिसमें तीनों चीजें शामिल हैं। राजस्थान की सबसे ज्यादा प्रतिष्ठित RAS राजस्थान प्रशासनिक सेवा है। अगर मैं कहूँ जैसे केंद्र सरकार की सबसे उच्च सेवा आईएएस है, इसी प्रकार किसी भी स्टेट का, हमारे राज्य का, राजस्थान का सबसे उच्च जो है वो है RAS. तो प्रतिष्ठित पद है, इसमें सैलरी भी बहुत अच्छी है। आगे चलकर मैं बताऊँगा किस ग्रेड में, पोस्ट में क्या ग्रेड है, क्या उस सैलरी मिलती है।
और साथ ही साथ अगर आप एक आरएस अधिकारी बनते हो तो आप सरकार की योजनाओं को अंतिम पादान पर जो व्यक्ति खड़ा है उस तक उनका लाभ भी पहुंचवा सकते हो। क्यों? आपके पास पावर्स होंगी, आरएस अधिकारी बनते हो तो आपके अंडर लोअर से लेकर हाईएस्ट कोई हॉस्पिटल हो, प्राइवेट हो, गवर्नमेंट का हो, कोई संगठन हो, चाहे वो कोई फूड शॉप हो, चाहे कोई भी हो, सारे आपके तहत अंडर में आते हैं। राशन प्रणाली आप देखोगे, टैक्सेशन आप देखोगे, अगर किसी को लाइसेंस देना है तो आप देखोगे, ड्रग्स का उपयोग हो रहा है तो आप रोकोगे। यानी आपके पास इतनी असीमित शक्तियां आ जाती हैं प्रतिष्ठा के साथ साथ कि आप समाज में बैठे हुए अंतिम व्यक्ति तक पहुंच सकते हो। और जब प्रतिष्ठा, सैलरी, ये तो एक बाहर के इंसेंटिव हैं जो हर इंसान को चाहिए, चाहे कोई भी हो। लेकिन जब मैं अब अंतिम पादान के व्यक्ति तक, जो गरीब से गरीब व्यक्ति है, जो पढ़ा हुआ भी नहीं है, अगर मैं उस तक पहुंचकर सरकारी योजनाओं से उसके जीवन को परिवर्तित करता हूं तो यह सबसे बड़ी मुझे आत्मसंतुष्टि मिलती है। ईश्वर भी ऊपर से देखता है और कहता है कि आदमी कितनी ईमानदारी से अपना काम कर रहा है। तो पद प्रतिष्ठा के साथ सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आरएस बनते हैं तो हमें एक संतुष्टि की भावना पैदा होती है कि मैंने जन्म लिया, लेकिन मैंने इस जन्म को अपने अपने परिवार के लिए उपयोग नहीं किया, बल्कि मैंने समाज में भी लोगों का इसको लाभ पहुंचाने का काम किया। तो इसलिए हमारे राज्य की सबसे उच्च सेवा में राजस्थान प्रशासनिक सेवा को शामिल किया गया है। अब इसको हम कब करें, कब इसकी तैयारी शुरू करें, दिमाग में कब आना चाहिए कि मैं आरएस बनूं? जैसे जैसे आप शिक्षा ग्रहण करते हो, आरएस का मिनिमम क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएशन, बीए, बीएससी, बीकॉम, कोई भी हो, अगर आपने बीसीए जो भी आपने किया है, एक ग्रेजुएट बीए पास किया हुआ जो है वह एक आरएस अधिकारी बनने के उसकी पात्रता है, उसकी एलिजिबिलिटी है। अब क्या मैं आरएस बनने का बीए खत्म होने के लास्ट में सोचूं, रिजल्ट आया मैं तब सोचूं? तब भी सोच सकते हो, तब भी तैयारी कर सकते हो। लेकिन मेरा यह मानना है अगर हम ट्वेल्थ पास करने के बाद जैसे ही फर्स्ट ईयर में आते हैं, अब तो सेमेस्टर सिस्टम भी होने जा हो गया होगा, जब पहले सेमेस्टर में आते हैं उसी समय अगर हमारे दिमाग में बात आती है कि हमें आरएस बनना है तो उसकी तैयारी आपकी श्रेष्ठ होती है। क्यों? मैंने मैंने आपको बताया कि मिनिमम, न्यूनतम अब आ, क्या पात्रता क्या है, ग्रेजुएशन। अब अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो आपके पास अगले तीन साल हैं अपने आरएस की तैयारी करने के लिए।
आप अपना ग्रेजुएशन भी कर रहे हो और आरएस की तैयारी भी कर रहे हो। अब आप सोचिए, अगर मैं बीए फाइनल करने के बाद तय करता हूं तो आज पोस्ट निकली, एक साल के अंदर एग्जाम हो जाएगा, तो मुझे एक साल ही केवल तैयारी का मिला, उसमें भी मेहनत करें सफलता मिलती है। लेकिन अगर हम फर्स्ट ईयर से सोच लें कि हमें बनना है तो हमें तीन साल ऐसे मिल जाते हैं जिसमें हम अपने कैरियर के बारे में सोच सकते हैं, और जितना ज्यादा आप तैयारी करोगे उतने सफलता के चांस आपके बढ़ते हैं। फिर जब फर्स्ट ईयर में आप होते हो तो आपका माइंड भी फ्रेश होता है, दूसरी चीजें दिमाग में कम आती हैं, आपकी तैयारी भी बेटर होगी। तो मेरा आपसे सलाह रही रहेगी Career Counselling के तहत कि जो बच्चे अभी ग्रेजुएशन स्टार्ट किए हैं वो अभी से ही मछली की आंख के तरीके से एक अपना ध्येय तय कर लें कि मुझे आरएस बनना है। और फिर कहते हैं ना, जब इरादा कर लिया ऊंची उड़ान का, फिर फजूल है कद देखना आसमान का। जब हमने इरादा कर लिया कि हमें आरएस बनना ही है, फिर हमें क्या बीच में आएगा, क्या मेहनत करना है, क्या करना है, ये सब हम करते रहेंगे। हम फालतू की बातें, ऑब्स्टेकल्स, क्या बाधाएं आती, सोचना ही नहीं है। लेकिन जो फर्स्ट ईयर से करें वो अभी से अपना तय करें, और जो ग्रेजुएट हो चुके हैं वो ग्रेजुएशन के साथ साथ जैसे उनका अब पूरा हुआ, एग्जाम हो चुके हैं, आपका रिजल्ट भी ऑलमोस्ट आ चुका है, अब तो न्यू एडमिशन विश्वविद्यालयों में अंदर शुरू हो चुके हैं। जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लें वो आज से ही सोच लें, अभी भर्तियां निकली भी हैं, वो भर्तियां निकली हैं, उस पर अप्लाई आप करें और अभी से उस तैयारी को आप करना शुरू कर दें। मैं यहां पर एक चीज आपको और कहना चाहूंगा कि इसके अंदर कोर्स है, आपको पूरा नेट पे मिलेगा कि कितने, अभी मैं बताऊंगा कितने पेपर हैं, प्री क्या होता है, मेन क्या होता है, स्कीम क्या है। लेकिन मैं हमेशा विद्यार्थियों को एक बात कहता हूं कि अगर आरएस बनना है तो आप एक संकल्प कर लीजिए कि मैं आज से ही अखबार, न्यूज़पेपर डेली पढ़ूंगा। अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डाल ली, ये बिल्कुल उसी तरह एडिक्शन है जैसे चाय के बिना नहीं रह सकते हम, कई कुछ काम किए बिना नहीं रह सकते, इसी प्रकार एक एडिक्शन डेवलप कर लीजिए कि सुबह टाइम नहीं मिलेगा दोपहर, दोपहर नहीं मिलेगा शाम, आज नहीं मिला तो मैं आज के भले कल पढ़ूं, लेकिन मैं अखबार जरूर पढ़ूंगा। अगर आप अखबार पढ़ते हो तो आपका प्री भी अच्छा होता है और इंटरव्यू में भी आप बहुत अच्छा करते हो, क्योंकि सारा करंट ऑलमोस्ट अखबार में डेली आ जाता है। अब अगर आपने अभी पेरिस ओलंपिक देखा होगा तो जिन बच्चों ने इन 12-13 दिनों का अखबार पढ़ा है उनको सब पता है कि कौन अवार्ड जीता, किसके अवार्ड में क्या प्रॉब्लम आई, फोगाट के में क्या प्रॉब्लम आई, हमारे नीरज चोपड़ा सिल्वर क्यों पाए और किसने गोल्ड जीता, ये सारी चीजें, दो ब्रॉन्ज मेडल मनु भाकर ने जीते, ये सारी चीजें आपको, यही तो सवाल होते हैं और क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको अखबार के माध्यम से मिलती हैं। तो मेरा आपसे निवेदन ये है कि सचमुच अगर आरएस बनने का हमने तय कर लिया है, करना है, तो फिर हमें अखबार पढ़ने की आदत डालिए। मैं कई बार बच्चों से कहता हूं अखबार कैसे पढ़ें।
आप एक रजिस्टर बना लीजिए जिस पर आप लिखें जैसे पदक, अवार्ड्स। अब रोज के इस डेट में ये न्यूज आई, इतने पद्मश्री मिले, इतने पद्म भूषण मिले, किसको मिले उनके नाम लिख लीजिए। फिर चार पांच पन्ने छोड़ दीजिए, फिर बना लीजिए खेल समाचार। आज क्रिकेट के मैच चल रहे हैं, वर्ल्ड टी ट्वेंटी, अभी वुमेन टी ट्वेंटी होने जा रहा है बांग्लादेश के अंदर। ये क्या है, हमारा मेन टी ट्वेंटी किसने जीता था, अगला कब होगा, अगली ओलंपिक्स कहां होगी, लॉस एंजल्स में होगी। ये सारी चीजें अखबार में खेल समाचार के पन्ने बना लीजिए। फिर आप पन्ने बना लीजिए सरकार की वेलफेयर स्कीम, जो जनता के लिए योजनाएं बनाई हैं उनको बनाओ, कौन पात्र है, क्या इसमें है। फिर बनाओ राष्ट्रीय घटनाएं, फिर कुछ पन्ने बना लो अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं। अगर इस प्रकार आपने दो तीन साल अखबार का रजिस्टर अपना भर लिया तो आपकी खुद की जीके की किताब तैयार हो जाएगी। और मानव का स्वभाव होता है कि जब अखबार पढ़ा, फिर मैंने लिखा और अपना लिखा हम दोबारा पढ़ते हैं, और जब किसी चीज को दो तीन बार पढ़ लेते हैं तो कहां जाएगी, आपकी मेमोरी में जाएगी। तो आज इस Career Counselling के सेशन के माध्यम से मैं आपसे यह कहना चाह रहा हूं कि अभी से जब जागो तभी सवेरा। अगर फर्स्ट ईयर में नहीं हम ग्रेजुएशन कर लिए तो हम उस लेवल से तैयारी करें, और अगर हम फर्स्ट ईयर में हैं तो अभी से हम फर्स्ट ईयर के अंदर ही तैयारी शुरू कर दें, एक टारगेट बना लें, क्योंकि मैंने कहा योग्यता सब में है, केवल उस पत्थर को तराशा कैसे जाता है उस पर निर्भर करता है। तो हम लोग यहां पर पूरा प्रयास करते हैं कि आपको एक कोचिंग अलग तरीके से पढ़ाया जाए, जिससे कि आप कैसे आंसर लिखना है। अभी मैं पेपर के अंदर चर्चा इसकी भी करूंगा। अब अगर आप RAS के पेपर स्कीम पर आए तो ये तीन अवस्थाओं में, तीन स्टेज में आपका RAS एग्जाम होगा। पहला प्री होता है, फिर आपका मेन एग्जाम होता है, और फिर उसके बाद में RAS का इंटरव्यू होता है। प्री का जो पेपर होता है वो MCQ, multiple choice questions, objective होता है। एक क्वेश्चन होगा जिसके पहले चार होते थे, अब पांच विकल्प कर दिए। वो इसलिए कर दिए कि अगर आपने कोई आंसर नहीं दिया तो not attempted, मैंने प्रयास इसको अटेम्प्ट नहीं किया, उस पर भी आप बबल बनाओ, काला गोला बनाओ, ताकि किसी प्रकार की आपके आंसर शीट में गड़बड़ कोई ना कर सके। अब हर प्रश्न के लिए देखिए कुल इसमें क्वेश्चन आएंगे 150, जिसमें कुल अंक है 200, और अगर नकारात्मक अंकन एक बटा तीन और परीक्षा की अवधि है तीन घंटा। नकारात्मक वन थर्ड जो यहां पर लिखा है, इसका नेगेटिव मार्किंग का मतलब क्या और क्यों है? नेगेटिव मार्किंग का मतलब होता है कि अगर आपके प्रश्न का उत्तर गलत है तो उसके आपके जो मार्क्स हैं उसके एक बटा तीन नंबर काट लिए जाएंगे। क्यों काट लिए जाएंगे, क्यों नेगेटिव मार्किंग?
ये एमसीक्यू है, मैंने कहा ऑब्जेक्टिव, इसलिए कि क्या आदमी सचमुच अपनी योग्यता से कर रहा है या अंदाज कर रहा है। कई बार होता है ना तुक्का लग जाना, जैसे कहते हैं मारो टिक भगवान का नाम लेके राइट राइट करते जाओ, क्या पता सारे आंसर सही हो जाए। तो अगर सारे हो गए तो आपके ज्ञान की वजह से नहीं हुए, लेकिन ये बाई चांस नहीं हो सकता, इसलिए नेगेटिव मार्किंग रखा जाता है। तो हमें ऐसे क्वेश्चंस को वहाँ अटेम्प्ट करना है जहाँ 50% के आसपास श्योर है कि हाँ ये हो सकता है, तो चांस लिया जा सकता है। लेकिन अगर बिल्कुल अननोन है, बिल्कुल पता ही नहीं है उसका आंसर, फिर वहाँ इसको अंदाज से उत्तर नहीं देना चाहिए, इसलिए इसको वन थर्ड जो है वो रखा गया। जब आप प्री को क्लियर कर लेंगे उसके बाद में आपका आएगा आरएस मेंस। जितने भी बच्चे मेंस में सेलेक्ट होंगे उसके लिए कुल चार पेपर होंगे, जो कुल अंक 800 यानी प्रत्येक प्रश्न पत्र 200 अंकों का होगा और प्रत्येक प्रश्न पत्र की परीक्षा अवधि तीन घंटे की होगी। अब ये जो पेपर आते हैं इसमें कैसे प्रश्न होंगे? तीन प्रकार के प्रश्न होते हैं। पंद्रह प्रश्न होते हैं जो दो मार्क्स के, दो नंबर अंकों के होंगे। पचास शब्दों वाले पाँच उस पर अंक हैं और सौ शब्दों पर दस मार्क्स आपको दस अंक मिलेंगे। अब ये जो आपको दस शब्द, पंद्रह शब्द, पंद्रह शब्द, पचास शब्द, सौ शब्द, ये क्या है? इसका मतलब यह है कि जहाँ आपको शब्दों की सीमा निश्चित कर दी, इसका मतलब आप उस पूरे टॉपिक को कैसे समराइज कर सकते हो, वो आपकी योग्यता है। टॉपिक है, उस टॉपिक में उसने, उन्होंने पूछ लिया कि ये बताओ, या किसी की परिभाषा पूछ ली। अब हम उस परिभाषा में अंदाज से शब्दों को हेरफेर कर जाते हैं ना। जैसे अगर मैं आपके व्यवहार पेपर में व्यक्तित्व की बात करूँ तो व्यक्तित्व में एक परिभाषा पूछते हैं आलपोर्ट की, अक्सर पूछा जाता है और आरएस में कई बार पूछा भी गया है। अब आलपोर्ट अपनी परिभाषा में व्यक्तित्व को क्या कहता है? वो कहता है व्यक्तित्व व्यक्ति के मनोदैहिक गुणों का वह गत्यात्मक संगठन है जो उसके वातावरण के साथ अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। अगर मैं इसको इंग्लिश में कहूँ, personality is a dynamic organisation of दो psychophysical systems which determine his unique adjustment with the environment. अब अगर आपने यूनिक शब्द नहीं लिखा, अपूर्व नहीं लिखा, तो आपके नंबर कट गए। बच्चा सोचता है अरे मैंने तो पूरी परिभाषा लिखी लेकिन अपूर्व शब्द छोड़ दिया तो कट गए। आपने साइकोफिजिकल मनोशारीरिक नहीं लिखा तो नंबर कट गए, समायोजन नहीं लिखा तो नंबर कट गए। यानी कहने का मतलब आपको प्रिसाइज लिखना है और जो सौ शब्दों के होते हैं उसके अंदर आपकी एनालिटिक क्रिटिकल एबिलिटी, आप किस प्रकार सोचते हो वो आपकी परिलक्षित होती है। अब इन पेपरों के लिए ऑब्जेक्टिव में तो आपने प्री में तो आपने एबीसीडी में से कर दिया, लेकिन जब मेंस में आप आओगे तो मेंस में आपकी सबसे बड़ी स्किल क्या है? राइटिंग स्किल है।
तो राइटिंग स्किल आपकी विकसित होती है जब आप रेगुलर नियमित टेस्ट देते रहो, नियमित आपका अभ्यास करते रहो। आ, हम लोग जब यहां पर बच्चे जो हमारे पास पढ़ने आते हैं उत्कर्ष के अंदर, उनके नियमित टेस्ट लेते हैं और उनको बताते हैं कि शॉर्ट क्वेश्चन की टेस्ट हुआ, कहां गलती की है आपने, यहां पर कौन सा शब्द आना चाहिए था, यहां पर क्या चीज छूटी, क्या ऐड होनी चाहिए थी। उसकी तैयारी के लिए आपको लिखना होगा। केवल पढ़ने के पढ़ने पर तो सब समझ में आ जाएगा। कुछ बच्चे क्या समझते हैं, मैंने पढ़ लिया, पढ़ लिया तो ठीक है, याद हो गया, पर यहां याद होना नहीं है। ये उसी चीज को मैं पचास शब्दों में पूछ सकता हूं, उसी प्रश्न को मैं सौ शब्दों में पूछ सकता हूं। अब ये मेरी योग्यता है कि मैं किस प्रकार से अपनी राइटिंग एबिलिटी को, लेखन योग्यता को बढ़ाऊं, और वो आपके अभ्यास से ही आएगी। जब आप मेंस क्लियर कर लोगे, फिर आपका इंटरव्यू होगा, वो सौ अंकों का होगा। और इंटरव्यू जो है वो मेनता, मुख्यतः जो है वो आपके व्यक्तित्व का परीक्षण होता है। आपका डिसीजन मेकिंग क्या है, आपका स्ट्रेस टॉलरेंस क्या है, या अन्य चीजें आपकी क्या हैं, वो सारी की सारी चीजें उसके अंदर देखी जाती हैं। और इन दोनों का अंकों का मिलाकर, मेंस का और आरएस के जो इंटरव्यू होंगे, इनको मिलाकर फिर आपकी मेरिट निर्धारित होती है। उत्कर्ष के अंदर जो बच्चे हमारे पास अभी से पढ़ रहे हैं, उनको अभी प्री में है, वो मेंस नहीं अभी आए, प्री में ही है, अभी से उनके हम मॉक इंटरव्यू करवाते हैं, ताकि मैं खुद उनके मॉक इंटरव्यू ले रहा हूं। मॉक इंटरव्यू के द्वारा अभी से उनको फर्स्ट ईयर के बहुत से बच्चे जो आरएस ऑप्ट का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो आते हैं तो कहते हैं कि सर हमें डर लगता है, झिझक होती है, हम बोलेंगे क्या, बोर्ड क्या होता है। और जब पहला मॉक इंटरव्यू दे देते हैं उसके बाद उनके वो कहते हैं सर अब हमारी झिझक टूट गई, हम जान गए कि ये चीजें क्या होती हैं। तो हम इसके साथ साथ आपको अभी से ही साक्षात्कार का भी प्रशिक्षण यहां पर मिलेगा। तो कहने का मेरा मतलब है कि अगर आरएस बनने का इरादा कर लिया है तो तीन स्टेज हमें पार करनी पड़ेगी। पहली प्री, जिसमें एमसीक्यू होगा, दूसरी आपके डिस्क्रिप्टिव होगा, जिसमें मैंने आपको कहा लिखने की क्षमता विकसित करनी बहुत जरूरी है और उसके लिए अभ्यास चाहिए, और तीसरा जो है वो आपके इंटरव्यू होगा, जिसके कि आपके सौ अंक बनेंगे। अब आपके मन में सवाल उठेगा कि सर हम आरएस बन के करके बनेंगे क्या, हम किस पद के लिए पात्र हैं, उसकी मैं बात करूं। यहां पर कुछ पद बताए गए हैं, जैसे राजस्थान प्रशासनिक सेवा 15,600 से 39,100 ये इनका पे स्केल है, और जीपी ग्रेड पेड है 5,400। इसी प्रकार राजस्थान पुलिस सेवा, राजस्थान लेखा सेवा, राजस्थान सहकारी सेवा, राजस्थान नियोजन कार्यालय सेवा, राजस्थान कारागार सेवा, राजस्थान उद्योग सेवा, राजस्थान राज्य बीमा सेवा, राजस्थान वाणिज्य कर सेवा, राजस्थान खाद्य एवं नागरिक रसद सेवा, राजस्थान पर्यटन सेवा, राजस्थान परिवहन सेवा, राजस्थान महिला एवं बाल विकास सेवा, राजस्थान देवस्थान सेवा जो मंदिर और धार्मिक स्थानों के लिए होती है, राजस्थान ग्रामीण विकास राज्य सेवा, राजस्थान महिला विकास सेवा, राजस्थान श्रम कल्याण सेवा। अगर आप इन पदों पर ध्यान दें तो आप खुद अनुभव करोगे कि ये सारे पद वो हैं, ये सारे काम वो है जो कि जनता पब्लिक से जुड़े हुए हैं। और मैंने जैसा कहा कि आरएस प्रतिष्ठा, पद, सुविधाएं ये सारी हैं। सबसे बड़ा संतोष क्या है कि मैं अपने जीवन को समाज के अंतिम लोगों तक सेवा देने के भी काम कर रहा हूं और ये सारे काम आपको मिलेंगे। अब यहां पर अगर आप देखें तो जीपी का मतलब होता है ग्रेड पे। अब जैसे 15,600 है, इसमें 5,400 आपका ग्रेड पे जुड़ जाएगा। इसके साथ साथ आपको अलाउंस भी मिलते हैं, जैसे हाउस रेंट मिलता है। हाउस रेंट शहरों के हिसाब से होता है कि शहर कैटेगरी क्या है। राजस्थान में हाईएस्ट 18% आपको हाउस रेंट भी मिलेगा, यानी आपकी जो सैलरी बेसिक बन रही है उसका 18% आपको मकान का किराया के भत्ते के रूप में मिलेगा अगर आप सरकारी आवास में नहीं रह रहे हैं। और अगर सर, सर, राजस्थान आरएस बनते हैं तो आपको अच्छे सरकारी आवास भी मिल जाते हैं, तो इसलिए हाउस रेंट मिलता है अगर आप अपने निजी मकान के अंदर रह रहे हैं। इसके अतिरिक्त आपको महंगाई भत्ता जो केंद्र सरकार देती है महंगाई के इंडेक्स पे 3% 4% जो भी हुआ, ये आपको नियमित मिलता रहता है। अब मैं यहां पर आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि जैसे देखिए, अब राजस्थान पुलिस सेवा, राजस्थान पुलिस सेवा का मतलब हुआ कि आप जब इंटरव्यू में जाते हो तो आपसे पूछा जाता है, फॉर्म भरवाते हैं कि आपकी प्रायोरिटी क्या है, आप क्या क्या आ, किस में जाना चाहोगे। राजस्थान पुलिस सेवा, मैं इसको कहता हूं कि जैसे केंद्र सरकार की आईपीएस है, इंडियन पुलिस सर्विसेज है, इसी प्रकार स्टेट की हाईएस्ट जो है पुलिस की जो एंट्रेंस है, एंट्रेंस पॉइंट, वो है आपका आरपीएस, राजस्थान पुलिस सेवा। अब आप कहेंगे कि सर सब इंस्पेक्टर की पोस्ट भी निकलती है, तो फिर ये क्या है? अगर आप सबाई सब इंस्पेक्टर एसआई की पोस्ट पर अप्लाई करते हैं तो आपको 2 स्टार मिलते हैं, और अगर आप सीधे आरपीएस बनते हैं तो आपको 3 स्टार मिलते हैं, और 3 स्टार आपके लगते हैं तो आप सोचिए कि आप किस सेवा के अंदर आ रहे हैं। कितना उस दिन गर्व महसूस होता है पेरेंट्स को, अभिभावकों को, माता-पिता को और खुद को, जब कंधे पर 3 स्टार हमारे लगते हैं। और आरपीएस ऑफिसर जो है वो आईजी रैंक तक पहुंच सकता है, मेहनत से, अपनी ईमानदारी से वो आईजी रैंक तक भी एलिजिबल है। इसी प्रकार जो आरएएस बनता है वह अपनी सर्विसेज में आईएएस के कैडर तक जा सकता है। मेरे बहुत से मित्र हैं जो RAS बने और डिविजनल कमिश्नर के रूप में रिटायर हुए, कलेक्टर के रूप में रिटायर हुए। ऐसे बहुत से लोग हैं जो, जिनको व्यक्तिगत रूप से मैं जानता हूं, जो आरपीएस में RAS के थ्रू हुए और उसके बाद वो आईजी के रूप में सेवानिवृत्त हुए। तो कहने का मतलब कि अगर हम RAS के अंदर आते हैं तो केवल इसका मतलब ये नहीं है कि आपका कैरियर यहां खत्म हो जा रहा है, आपको आगे हाईएस्ट लेवल तक राजस्थान के पहुंचने का चांस भी मिलता है। तो मेरा आप सबसे अनुरोध है कि RAS के बारे में जरूर विचार करें। बाकी हम किस जॉब में जाएं ये हमारे अपने इंटरेस्ट, हमारे एप्टीट्यूड, हमारे एटीट्यूड पर निर्भर करता है। लेकिन बच्चों को, बहुत से बच्चे आते हैं, कहते हैं सर हमें पता ही नहीं RAS होता क्या है। कई बार पूछते हैं क्या करें, तो मैं उनसे पूछता हूँ, काउंसलिंग के लिए बच्चे आते हैं मनोवैज्ञानिक होने के नाते, तो उनको मैं कई बार कहता हूँ बेटा प्रशासन सर वो क्या होती है, उनको पता ही नहीं है कि RAS होता क्या है, क्या पद है, क्या एग्जाम है, क्योंकि बच्चा ट्वेल्थ के अंदर जस्ट एक रॉ मटेरियल कच्चे सामग्री के बराबर होता है। फिर इसलिए आज मेरे विचार, मन में विचार आया कि मैं एक सत्र आपके सामने आऊं और आपको RAS के बारे में बताऊं। अगर आपका इंटरेस्ट इसमें आए तो, क्योंकि राजस्थान की सबसे उच्च प्रतिष्ठित सुविधाओं वाली और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचने वाली सेवा है, जहां हम समाज में रहकर लोगों की सेवा कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको निश्चित रूप से इसका लाभ मिलेगा और आप इस पे सोचें। मैं कई बार बच्चों से कहता हूं आप RAS के लिए अप्लाई करो, मेहनत हम लोग करवाएंगे, लेकिन आप हमारे साथ जुड़ो। इसलिए मैं कई बार कहता हूं दो कदम हम भी चलें और दो कदम तुम भी चलो। आप भी दो कदम आगे बढ़े, हम भी दो कदम आगे बढ़े, दोनों को जब मिलकर प्रयास करेंगे तो कोई कारण नहीं कि आप RAS अधिकारी ना बने। आज मैं इस वीक में, जैसे मैंने कहा शुरू में, त्योहारों का सप्ताह है। इस त्योहारों के सप्ताह में उत्कर्ष शिक्षा महोत्सव को भी मना रहा है। इसको बहुत बड़ा फंक्शन के रूप में निभा रहे हैं। आपको मालूम है कि 15 अगस्त हमारा स्वतंत्रता दिवस है। उस दिन 78% डिस्काउंट हमारे सारे कोर्सेज पर आपको मिलेगा। जितने भी हमारे कोर्स चल रहे हैं, अगर आप उसको ऑप्ट करते हैं, 15 अगस्त का आपको 78% डिस्काउंट मिलेगा। कल 13 तारीख को, 13 अगस्त को कल उत्कर्ष के संस्थापक डॉक्टर निर्मल गहलोत साहब, जो कि एनवायरनमेंट के भी राजस्थान के ब्रांड एम्बेसडर हैं, कल उनका जन्म दिवस है। उनके जन्म दिवस पर 13% आपको अतिरिक्त डिस्काउंट और दिया जा रहा है। इसको आप अवेल करें और इसको आप कूपन कोड जो N G one thirteen, N G one three coupon code को यूज करके आप इसको उपयोग कर सकते हैं। फिर 13 के बाद अगला हमारा इस वीक में उन्नीस को बहुत बड़ा त्योहार आ रहा है, रक्षाबंधन। ये वो त्योहार होता है जिसमें हम भाई बहन के रिश्ते को निभाते हैं। बहन राखी बांधती है और भाई उसका भाई वचन देता है कि मैं उसकी रक्षा करूंगा। बहुत बड़ा पर्व है और बड़े-बड़े आप इतिहास में पढ़े हैं, बहुत लोगों ने राखी बांधी और क्या-क्या उनको मिला। इस पावन अवसर पर आपको 100% Reward Points जीतने का भी, लेने का भी मौका है। और ये सुविधा शिक्षा सप्ताह हमारा 13 से 21 अगस्त तक चलेगा। तो मेरा आपसे कहना है कि आप इसका भरपूर फायदा उठाइए, क्योंकि ये कोर्सेज अपने आप में उपयोगी हैं, लाभकारी तो हैं ही हैं। आपको आरएस बनाते हैं, जो शिक्षक भर्ती में जा रहे हैं उनको शिक्षक की तरफ ले जाएंगे, हर तरह के अलग-अलग परीक्षाओं के हैं, तो इनको आप इस सुविधा का भरपूर फायदा उठाएं। इसके साथ ही मैं आपको इन त्योहारों के दिवस पर शुभकामनाएं देता हूं और आप, अब मैं आपको ब्लेसिंग्स देता हूं, आशीर्वाद देता हूं कि आप अपने जीवन में सफल हों और जो काम आपने सोचा है वो पद आपको मिले, लेकिन उसको टारगेट बनाना होगा। जैसे अर्जुन ने मछली की आंख पर टारगेट बनाकर तीर चलाया था, इसी प्रकार हमें अपनी मेहनत लगन से उस तीर को चलाना होगा। इसी के साथ ही मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। जय भारत, जय हिंद।